Welcome my friends, welcome in education news only YouTube channel. Friends, आज 13 मई 2024 के दिन हम बात कर रहे हैं sbi clerk 2023 के रिजल्ट को लेकर और साथ ही साथ कट ऑफ को लेकर। रिजल्ट को लेकर दो दोस्तों यहाँ पर अपडेट आ चुकी है, साथ ही आपके कट ऑफ को लेकर दो दो तीन चीज़ें मिली है, उसको लेकर भी बात करेंगे। पोल किस तरह से हमको मिला है उसको लेकर भी बात करेंगे। तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि आपको एसबीआई के रिलेटेड हर प्रकार का अपडेट्स मिले। देखिए फ्रेंड्स, रिजल्ट के रिलेटेड दो अपडेट्स आई है। पहली अपडेट्स जो थी वो आरटीआई के तहत थी, जिनमें उन्होंने बताया कि रिजल्ट को हम जारी नहीं करने वाले हैं क्योंकि लद्दाख में कुछ बच्चों का जो है एग्ज़ाम लेना रह गया है, तो उनका एग्ज़ाम लेकर ही जो है हम सबका साथ में रिजल्ट जारी करेंगे। तो 15 जून के आसपास रिजल्ट के आसार हैं। लेकिन एक अपडेट जो हमको मिली है फ्रेंड्स, वो आपके सोशल मीडिया अकाउंट से मिली है, जिसमें ये बताया जा रहा है रिलीज्ड इन जून 2024। तो मतलब जून के महीने में ही रिजल्ट आने वाला है। तो जून के महीने तक का इंतज़ार और कीजिए, क्योंकि इतना इंतज़ार कर चुके हैं तो और कर सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, आपके sbi clerk को लेकर जो कट ऑफ निकल रही है स्टेट वाइज भी बताऊंगा, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पेपर के लेवल को लेकर जो बच्चे बता रहे हैं 40% मीडियम है और बावन परसेंट बच्चे बता रहे हैं कि पेपर हार्ड है। तो इस बार कहीं ना कहीं पेपर हार्ड देखने को ज़्यादा मिल रहा है, ऐसा पोल में बता रहे हैं। लेकिन मुझे जब तक लगता है कि पेपर का लेवल इस मीडियम वाले बच्चे ही जो है कट ऑफ को क्वालिफाई करेंगे, क्योंकि देखिए कट ऑफ हमेशा जो टॉपरों से तय नहीं होती है, कट ऑफ तय होती है उन एवरेज बच्चों से, यानी ज़्यादातर मार्क्स कितने बच्चों के आ रहे हैं और साथ ही साथ कितने प्रश्न सही हैं। तो यहाँ पर देखिए 80 और 90 के बीच में मात्र 9% बच्चे हैं, तो कट ऑफ इसके बीच में जानी नहीं बनती है। 70 और 80 के बीच में 13% है और 60 और 70 के बीच में 20% है, यानी ज़्यादातर बच्चे 60 और 70 के बीच में ला रहे हैं, तो कट ऑफ इसके बीच में भी फंस सकती है, एक अंदाज़ा है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो स्टेट वाइज आप कट ऑफ देख सकते हैं, कुछ मेन स्टेट हमने यहाँ पर लिए थे, क्योंकि आ, हम उन्हीं स्टेट की कट ऑफ बता रहे हैं जहाँ पर हिंदी भाषा समझ में आती है। ये तेलंगाना तमिलनाडु में हमारी भाषा समझ में नहीं आती है, तो हमने उनके डेटा लिए ही नहीं थे। तो ये आप कट ऑफ देख सकते हैं, इस बार कट ऑफ होने के चांस है पूरे पूरे और आपका सिलेक्शन हो सकता है और आप मेंस की तैयारी में लग सकते हैं। नेक्स्ट अपडेट के लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, क्योंकि देखिए फ्रेंड्स एक प्रॉब्लम यह रहती है कि, कि यूट्यूब पे जब भी आप कट ऑफ की वीडियो देखते हैं तो बहुत सारे बच्चे सेटिस्फाइड नहीं होते हैं। पहला कारण ये रह सकता है कि उन बच्चों के मार्क्स ही क्वालिफाई नहीं हो रहे। जैसे अगर उत्तराखंड की कट ऑफ मैंने यहाँ पर 80 क्वेश्चन बताई है और किसी बच्चे के 80 क्वेश्चन आ ही नहीं रहे, तो वो पहले से ही डिप्रेशन में है और उसकी और ईगो हर्ट हो जाती है, तो फिर वो कहता है कट ऑफ नहीं जा सकती है, वो वीडियो को डिसलाइक करता है। लेकिन इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है दोस्त, क्योंकि देखिए कट ऑफ की वीडियो अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो आपको अनुमान में विश्वास रखना चाहिए, और अगर आप नहीं रख रहे हैं तो आप सर्च क्यों कर रहे हैं? जब आपको सब कुछ पहले ही सही पता है तभी तो आप किसी को गलत ठहरा रहे हैं। बाकी अगर आपको एक सटीक कट ऑफ चाहिए तो फिर आप यूट्यूब पे ना आए, आप रिजल्ट तक का इंतज़ार करें। नेक्स्ट अपडेट के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।